LED TV technician और कंज्यूमर के लिए universal board एक ऐसा प्रोडक्ट निकल के आया है जो कि उसके लिए वरदान जैसा हो चुका है। कुछ दिन पहले तक जब मार्केट से universal board नहीं मिलता था, उस समय टीवी रिपेयरिंग करना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल होता था। और कुछ दिन के बाद जब मार्केट से universal board मिलना शुरू हो चुका, उसके बाद से कोई भी टीवी अगर उसके अंदर पैनल सही सलामत है तो उसको प्रिपेयर कर सकते हो, चाहे वो किसी भी प्रकार के टीवी क्यों ना हो। लेकिन आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को बताऊंगा कि मार्केट से जो पहले से यू इलेवन टाइप का बोर्ड मिलता था, अभी ये you eleven board मिलना बंद हो चुका है। और उसके अलावा मार्केट से और भी बहुत सारे अलग अलग टाइप का you eleven type he motherboard मिलता है, लेकिन सभी मदरबोर्ड के अंदर कुछ ना कुछ दिक्कत हमें देखने को मिला। मैं अपने पाँच साल के जो रिपेयरिंग का जो एक्सपीरियंस है इस वाली बोर्ड के ऊपर, वो आज की इस वीडियो के ज़रिए आप लोगों को शेयर करूंगा। और इस वीडियो को देखने के बाद जो लोग टेक्नीशियन हैं उन लोगों को क्लियर हो जाएगा कि अभी के आज के दिनों में कौन सा मदरबोर्ड हमें इस्तेमाल करना है और मार्केट से लेना है। क्योंकि जो लोग टेक्नीशियन होते हैं या न्यू न्यू टेक्नीशियन फील्ड में आते हो तो उनको पता नहीं होता है कि मार्केट में जो नया नया बोर्ड मिलता है यूनिवर्सल, उसमें से सबसे ज़्यादा बेस्ट हमारे लिए कौन सा होगा। तो मैंने पुराने ज़माने से लेकर नया ज़माने तक, यानी कि आज का जो लेटेस्ट बोर्ड है उसको लेकर सारे बोर्ड आपके सामने रखा हुआ है। एक एक करके सारे बोर्ड के बारे में आप लोगों को जानकारी दूंगा कि कब कौन सा आया था और किसके अंदर सबसे ज़्यादा फीचर्स और परफॉर्मेंस हमें देखने को मिलेगा या परफॉर्मेंस देखने को मिलता है। सबसे पहले तो हम बात करेंगे ये सबसे पॉपुलर और सबसे ज़्यादा बेस्ट परफॉर्मेंस वाला मदरबोर्ड है V S dot T fifty six U eleven point two. Market में सबसे पहले यही वाला बोर्ड आया था यूनिवर्सल इस टाइप के बोर्ड के अंदर। इसके अलावा भी और भी बहुत सारे अलग-अलग नंबर का बोर्ड आया था, लेकिन इससे ज़्यादा किसी ने मार्केट कैप्चर नहीं करा है। इसलिए आज भी मार्केट में अगर कुछ भी बोर्ड आते हैं, चाहे वो किसी दूसरे नंबर का क्यों ना हो, उसको भी बोला जाता है यू इलेवन टाइप का बोर्ड। इसलिए क्योंकि इस बोर्ड के फैन बेस इतना ज़्यादा है ना, और इसका परफॉर्मेंस के कारण ही इतना ज़्यादा फैन बेस हुआ है। यानी हर एक टेक्नीशियन के पास अगर आप जाओगे तो यू इलेवन के बोर्ड अगर आप पंद्रह इंच, सोलह इंच, उन्नीस इंच, तेईस इंच, चौबीस इंच, थर्टी टू इंच तक इस वाली बोर्ड को इस्तेमाल किए होंगे कुछ साल पहले तक। लेकिन अभी कॉम्बो बोर्ड मार्केट से आने के बाद इसका उतना ज़्यादा इस्तेमाल नहीं होता है। लेकिन फिर भी बहुत सारा ऐसा टीवी के अंदर हम लोग ये वाली मदरबोर्ड को इस्तेमाल करता हूँ, क्योंकि ये वाली मदरबोर्ड मार्केट से मिलना बंद हो चुका है, इसलिए आपको ये बोर्ड और मार्केट से नहीं देखने को मिलेंगे। इसके और भी जो बोर्ड है ना, ये सारे बोर्ड के अंदर आपको देखने को मिलेंगे। तो एक एक करके सारे बोर्ड के बारे में आपको पता दे चलता हूँ। चाहे तो आप इन सारे बोर्ड के जो नंबर्स है वो आपने खाते पे लिख के रख सकते हो कि कौन सा बोर्ड के अंदर हमें क्या क्या दिक्कत देखने को मिलता है। उसके बाद हमारे पास देखिए ये वाली जो बोर्ड है, कुछ दिन पहले ये पाँच छः साल या जो तीन चार साल पहले तक इसको मिल रहा था। इस बोर्ड का नंबर है T dot R eighty three zero three C version five, यानी इसका अलग अलग वर्जन आपको देखने को मिल जाएंगे। वी थ्री देखने को मिल जाएंगे, V five, V seven, V nine तक आज के ज़माने में मिल रहा है। इस वाली बोर्ड को आप गलती से भी मत खरीदिएगा। इस वाली बोर्ड को खरीद सकते हो, लेकिन इसके अलावा इसका जो दूसरा नंबर है ना, उसके बारे में भी बताऊंगा। तो ये वाली बोर्ड अगर आपके पास कोई पुराना 16 inch, 15 inch, 14 inch LED TV है तो उसके अंदर लगाने के लिए आप ये वाली बोर्ड ले सकते हो। मैं एक बात कह देना चाहूँगा कि इस बोर्ड के अंदर जो मेन आईसी लगा हुआ है ये आर डी एक्स सीरीज का है। इसका मतलब ये हुआ कि इसके अंदर आपका रिमोट कोड मैच नहीं करेगा, यानी कि अगर आप किसी भी टीवी के अंदर ये वाली बोर्ड को इंस्टॉल करोगे उसके बाद आपको उस टीवी के पैनल का रेजुलेशन के हिसाब से आपको मैनुअली सॉफ्टवेयर को फ्लैश करना पड़ेगा, ना ही इसको रिमोट से आप कर पाओगे, ना ही वीजीए कोड से। तो ये बात आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। इसको मैं, मैं रखता हूँ साइड में। उसके बाद अगला बोर्ड हमारे को देखने को मिलता है यू इलेवन सीरीज का ही नंबर है, लेकिन इसका नंबर का जो स्ट्रक्चर है, जो सीक्वेंस है, आप देख लीजिए T fifty six U eleven point two three, यानी पहले जो हमें मिलता था यू इलेवन पॉइंट टू और यहाँ पे लिखा हुआ है यू इलेवन पॉइंट टू थ्री। तो इस बोर्ड के अंदर हमें जो दिक्कत देखने को मिला है इसका साउंड क्वालिटी, बाकी इसका परफॉर्मेंस अच्छा है लेकिन यू इलेवन जैसा नहीं है। मैं आज के तक कर रहा हूँ कि यू इलेवन के आसपास कोई भी बोर्ड नहीं लगेगा। आज तक जितने भी बोर्ड मार्केट से मिलता है यू इलेवन सबसे ज़्यादा बेस्ट है। तो उसी के सीक्वेंस के हिसाब से ये नया बोर्ड मार्केट में आया था कुछ दिन पहले, जिसका नंबर था यू इलेवन पॉइंट टू थ्री। इसके अंदर सब कुछ सही था, चलने लायक था, लेकिन इसका जो साउंड क्वालिटी है ना, साउंड क्वालिटी उतना ज़्यादा अच्छा नहीं था जो कि हमें मिलना चाहिए। साउंड क्वालिटी बहुत ही कम था। तो इसके बारे में भी आपको पता चल गया है। अब हम बात करें अगला हमारे पास जो बोर्ड है उसका नंबर है T fifty six U eleven point two four. आपने क्या देखा पहले यू इलेवन पॉइंट टू थ्री, उससे पहले क्या देखा था यू इलेवन पॉइंट टू, जो कि सबसे अच्छा आज तक का, लेकिन वो मार्केट से नहीं मिलता है, इसलिए ये वाली मार्केट से आप अभी मिल रहा है आपको यू इलेवन पॉइंट टू फोर आपको देखने को मिलेंगे। ये वाली बोर्ड चलने का लायक है क्योंकि इसका साउंड क्वालिटी भी अच्छा है और पिक्चर भी अच्छा है और इसका परफॉर्मेंस अभी तक मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ तो अच्छा ही है, अभी तक देखने को मिला है। तो अगर आप किसी भी टीवी के अंदर ये वाली लगाना चाहते हो, चाहे 19 वोल्ट, चाहे आपके पास 19 इंच का टीवी हो, 22 इंच का है और 24 इंच का है, 32 इंच का भी टीवी के अंदर आप ये वाली बोर्ड को लगा सकते हो। लेकिन अगर आपका टीवी का साइज 32 इंच से बड़ा टीवी हुआ तो आप कॉम्बो बोर्ड लगाइए, सबसे ज़्यादा अच्छा रहेगा। लेकिन जो छोटे मोटे डिस्प्ले होते हैं ना, उसको चलाने के लिए ये वाली बोर्ड बेस्ट होती है, क्योंकि सस्ते में मिलती है और इसको ऑपरेट करना भी बहुत ही आसान है। इसीलिए मैं रिकमेंड करता हूँ कि U11 type का अगर आज के दिनों में खरीद रहे हो तो ये वाली आप रिकमेंड कर सकते हो। इसके अलावा भी और एक बोर्ड है जो कि आज के दिनों में सही सही चल रहा है, उसको भी मैं बताऊंगा। लेकिन बात ये आ जाती है ना, ये भी बोर्ड मार्केट से उतना ज़्यादा क्वांटिटी में नहीं मिल रहा है, यानी कि बोर्ड का क्राइसिस है। कुछ दिन के बाद ये भी बोर्ड मिलना बंद हो जाएगा और इसके अलावा आपको कोई दूसरा नंबर का बोर्ड मिलेगा। तो मैं आपको क्या बताया कि आपको अगर लेना ही है U11 type का बोर्ड तो आप ये वाली बोर्ड को कंसिडर कर सकते हो, यानी ले सकते हो। उसके बाद हमारे लिस्ट में अगला बोर्ड है T dot sixty seven dot zero three C V nine version nine. आज तक का हमारे हिसाब से सबसे घटिया बोर्ड है। हमारे पास ये वाली बोर्ड का जो स्टॉक है ना काफ़ी सारा है, लेकिन मैं इस बोर्ड को सेल नहीं करता हूँ क्योंकि इसके अंदर जो पिक्चर क्वालिटी है ना एकदम बिल्कुल बकवास जैसा है इसका पिक्चर क्वालिटी, और इसका साउंड भी उतना अच्छा नहीं है। अगर आपके टीवी के अंदर इस वाली बोर्ड को लगा रहे हो तो किसी किसी टीवी में अच्छे चलता है और ज़्यादातर टीवी में ये अच्छा नहीं चलता है। अगर थोड़ा सा भी इधर उधर हो जाए ना तो आपका टीवी के अंदर पिक्चर ही नहीं बनेगा। इसी के कारण मैं इस बोर्ड को आप लोगों को मैं लेने के लिए सख्त मना करूंगा कि, और इस बोर्ड का नंबर देख लीजिए T dot R sixty seven dot zero three C version nine. ये वाली बोर्ड से आप दूर ही रहिए। अगर आप इसको तीन सौ चार सौ रुपीज़ में मिल रहा है ना तो भी आप मत लीजिएगा इस वाली बोर्ड को। मैं इतना ज़्यादा बुराई क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि हमारे पास इस वाली बोर्ड का बहुत सारे स्टॉक में है और मैं इस बोर्ड को लेकर बहुत ही ज़्यादा परेशान हो चुका हूँ और मैं सोच रहा हूँ कि इस वाली बोर्ड को मैं वापस कर दूंगा, जहाँ से मैंने लिया था, जिस सेलर से मैंने लिया था उसको मैं वापस कर दूंगा। लगभग पंद्रह बीस पीस है, मैं उसको दे दूंगा। और ये वाली बोर्ड आपको हमारे वेबसाइट से नहीं मिलेगा। मैं आपको फिर से कह रहा हूँ कि T dot R sixty seven version nine वाला बोर्ड मत लीजिएगा। लेकिन इसके अलावा हमारे पास और एक बोर्ड है ना, ये भी आपको इसी सीरीज का मिलेगा। देखिए T dot R sixty seven zero three version seven का है, तो आप इसको मत लीजिएगा, इसको आप लीजिएगा। इसका जो पिक्चर क्वालिटी है ना वो आपको अच्छा देखने को मिलेंगे। हमारे पास आज ही ये स्टॉक में आया है और मैं इसको टेस्ट करा। टेस्ट करने के बाद मुझे जो अभी रियलाइज़ हुआ है बहुत ही अच्छे से चल रहा है, बहुत ही बढ़िया चल रहा है, बेहतरीन चल रहा है। तो मैंने क्या करा कि इस वाली बोर्ड के अंदर जो सॉफ्टवेयर डाला हुआ है, जो कोड है, जो सर्विस मेनू कोड है, जो रेजुलेशन कोड है ना, सारे मैं इसको कॉपी करके अपने वेबसाइट पर डाल दिया हूँ। हमारा वेबसाइट का नाम dipelectronicslab.com। वहाँ पे आपको क्या मिलेगा कि इस वाली बोर्ड का वोल्टेज चार्ट मिलेगा, इस वाली बोर्ड का रिमोट सॉफ्टवेयर मिलेगा, यानी कि एक बार सॉफ्टवेयर आपको इसके अंदर तो पहले से किया हो मिलेगा, अगर फिर भी अगर आपका जो सॉफ्टवेयर करप्ट हो जाए तो वो सॉफ्टवेयर हमारे वेबसाइट से ले सकते हो। उसके बाद इसके अंदर रेजुलेशन मैच करने के लिए जो रिमोट का कोड कॉम्बिनेशन होता है वो भी आपको मिल जाएंगे। उसके साथ ही साथ इसका जो सर्विस मेनू कोड है वो भी आपको मिल जाएंगे। ये हमारे पास अभी अभी आया है। मैं क्यों बता रहा हूँ इस बोर्ड को लेने के लिए, क्योंकि इसका परफॉर्मेंस मुझे अच्छा देखने को मिला है और हमने खुद इसको टेस्ट करा हूँ। इस बोर्ड का नंबर भी आपको देखने को मिलेंगे सिक्सटी सेवन जीरो थ्री। इस बोर्ड का भी नंबर आपको सिक्सटी सेवन जीरो थ्री मिलेगा, लेकिन इसका जो वर्जन है वो नाइन है और इसका वर्जन है सेवन है। ये आपको पहचान करना है। और दूसरी बात क्या करना है कि इस बोर्ड को अगर हम इसको कंपेयर करेंगे तो इस बोर्ड का देखिए कितना पतला सा यहाँ पे जगह दिया गया है और जो बोर्ड को नहीं नहीं लेना है उसके अंदर आपको S M D audio IC देखने को मिल जाएंगे और जिस बोर्ड को मैं लेने के लिए बोल रहा हूँ उसके अंदर आपको डीप पैकेज का ऑडियो आईसी देखने को मिल जाएंगे। क्योंकि आप हमारे लॉयल सब्सक्राइबर हो और आप में से ज़्यादातर लोग टेक्नीशियन का काम करते होंगे, तो अगर एक पीस आप कहीं से लेके आ रहे हो ना छः सात सौ देकर, तो आपको अच्छा वाला माल मिलना चाहिए। और मेरा जिम्मेदारी बनता है कि जो चीज़ अच्छा है आपको अच्छा बताना, जो चीज़ ख़राब है उसको ख़राब बताना। तो इस बोर्ड को लेकर मैं खुद ही परेशान हो चुका हूँ, तो आप लोग तो होगा ही, इसीलिए मैं इस बोर्ड को आपको लेने के लिए बिल्कुल मना करूँगा। इस वाली बोर्ड को ले सकते हो। और उसके अलावा हमारे पास और एक बोर्ड है जिसका नंबर है T dot R sixty seven zero three, ये भी वर्जन फाइव है, ये भी वर्जन फाइव है। और मैंने और एक बोर्ड के बारे में बताया था, वो भी वर्जन फाइव ही था। ये देखिए दोनों बोर्ड का वर्जन फाइव है। तो मैं आपको कहूँगा कि इन दोनों में से अगर ये वाली है, अगर आपके पास छोटा मोटा टीवी है तो ये वाली लगा सकते हो, सस्ते में मिलती है एकदम। अगर प्राइस की बात करें तो बाकी जो सारे बोर्ड्स मैंने आप लोगों को दिखाया था, ये वाली जो आपको लेने के लिए बोला कि वर्जन सेवन, इसका भी दाम जितना है ना उतना सारे के सारे मतलब एक ही आसपास ही दाम है, तो आप ये वाले ले सकते हो। तो मैंने क्या बताया कि ये वाली बोर्ड को मत लेना है, ये वाली को मत लेना है और ये वाली को एकदम बिल्कुल नहीं लेना है। जो टू थ्री था ना, ये नहीं, शायद जो टू थ्री वाला था ये वाला, इन तीनों बोर्ड को आपको नहीं लेना है। और आपको जो जो लेना है अगर मार्केट से आपको मिले T fifty six U eleven point two four आप ले सकते हो। अगर और अगर आपको यू इलेवन पॉइंट टू मिल जाए तो बहुत ही अच्छी बात है। इसके अलावा अगर आपको एक सौ रुपये ज़्यादा देना पड़े तो भी आप ले लीजिएगा, क्योंकि इससे अच्छा आपको बोर्ड यू इलेवन मार्केट से आज तक किसी ने नहीं निकाला है। मैं सोच रहा हूँ कि इसके ऊपर काम शुरू करूँगा और हो सके तो मैं इस टाइप का बोर्ड इंडियन वर्जन में लॉन्च करूंगा, लेकिन उसके लिए ज़्यादा समय लगेगा। आप लोगों को सपोर्ट के बिना ये पॉसिबल नहीं हो पाएगा। आप लोग ज़्यादा जितना सपोर्ट करोगे उतना ही मैं अपने इंडिया पर इन सारे चीज़ को बना पाऊंगा। तो मुझे उम्मीद है कि दोस्तों आपको सारे बोर्ड के बारे में क्लियर जानकारी हो चुका है क्या कि कौन सा बोर्ड आपको लेना है, कौन सा बोर्ड आपको नहीं, नहीं लेना है, कौन सा बोर्ड के अंदर क्या दिक्कत है, सारे जानकारी आपको इस वाली वीडियो के अंदर मिल चुका है। अगर फिर भी आपके मन में किसी भी बोर्ड को लेकर कोई भी सवाल या सुझाव है तो नीचे कमेंट करके आपको बताइएगा, मैं आपका कमेंट का रिप्लाई बहुत ही जल्द कर दूंगा और हो सके तो आपके कमेंट के ऊपर एक वीडियो भी बना दूंगा। तो आज के इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, हम फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ऑल the best.